Astrology में कुंडली के सेवेंथ स्थान या सप्तम स्थान से विवाह के बारे में देखते हैं। तो विवाह, मैरिज, शादी विवाह, ये सब एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है और किसी भी कुंडली में आप उसके सेवेंथ स्थान से शादी ब्याह के बारे में देख सकते हैं। तो वो शादी ब्याह के बारे में ही डिस्कशन चल रहा है, तो उससे रिलेटेड जो सब्जेक्ट है वो मिलापक है। मिलापक का मतलब कि शादी के पहले वर और कन्या, लड़के लड़की की कुंडली मिलाई जाती है और वो तीन तरह से मिलाते हैं, नक्षत्र मिलापक, ग्रह मिलापक और भाव मिलापक। पिछले लेक्चर्स में आपको बताया। तो ये तीन तरह से मिला के उसके गुण देखते हैं, कितने गुण मिल रहे हैं और और भी चीज़ें जो आपको बताया वो सब चीज़ें देखते हैं उसमें कि वो उनकी मैरिज के बाद मैरिड लाइफ कैसी रहेगी, अच्छी रहेगी नहीं रहेगी, तो उसी के हिसाब से उनको विवाह के लिए परमिशन दी जाती है और वो विवाह होता है, राइट। तो इसी मिलापक के साथ में वर और कन्या के गुण और दोष को भी देखना चाहिए। ये भी दोनों चीज़ें कुंडली से ही देखी जाएंगी। वर की कुंडली देखिए और कन्या की कुंडली देखिए, इसमें उनके गुण और दोष होते हैं, ये आपको पता चलेंगे। इसको आप देख देखिए उसमें कि वो उसमें कम से कम दोष हो और ज़्यादा से ज़्यादा गुण हो तो फिर वो उनकी मैरिड लाइफ अच्छी रहेगी, राइट। तो फ़िलहाल अभी जो टॉपिक चल रहा है वो कन्या, वर और कन्या के दोष के बारे में बता रहे हैं। तो पिछले लेक्चर में आपको ख़राब स्वास्थ्य के बारे में बताया कि वर कन्या में किसी एक का या दोनों का अगर स्वास्थ्य ख़राब रहे, हेल्थ ख़राब रहेगी तो मैरिड लाइफ डिस्टर्ब रहेगी। तो उसी कंटिन्यूशन में आज जो टॉपिक है वो दरिद्री योग है। एक ये भी एक महादोष है कुंडली का। तो ये आपको कुंडली देखने से पता चलेगा कि वर की कुंडली देखिए और कन्या की कुंडली देखिए, दोनों की कुंडली में कहीं ऐसा तो नहीं कि उसमें दरिद्र योग लिखा हुआ है, ग्रहों का प्लेसमेंट ऐसा है जिससे वो पता चल रहा है कि दरिद्र योग है इसमें, तो वो उनकी मैरिड लाइफ ख़राब रहेगी और ये एक बहुत ही बड़ा दोष माना जाता है कुंडली का, राइट। अब इस चीज़ को हम कैसे देखें कि वर की कुंडली और कन्या दोनों की कुंडली देखनी है आपको, तो इसमें आप देखिए जन्म लग्न और लग्नेश, यानी जन्म लग्न जहाँ व्यक्ति ने जन्म लिया उसका लॉर्ड यानी जन्म लग्नेश। इसी तरह से चंद्रमा जहाँ कुंडली में बैठे हैं वो ज, ये चंद्र लग्न हो गया और वो जिस राशि में बैठे हैं उसका लॉर्ड जो है चंद्र लग्नेश हो गया। तो जन्म लग्नेश देखिए, जन्म लग्नेश देखिए, जन्म लग्न जन्म लग्नेश देखिए, चंद्र लग्न चंद्र लग्नेश देखें। इसी तरह से सूर्य लग्न और सूर्य लग्नेश को भी देखिए। और धन भाव, धन भाव जो होता है सेकंड हाउस, जहाँ वो आप पैसा जमा करते हैं, बैंक बैलेंस है आपका, तो वो धन भाव यानी सेकंड हाउस, कुंडली का सेकंड हाउस देखिए और सेकंड का लॉर्ड देखिए। और इसके अलावा कुंडली का एलेवेंथ स्थान जो जो इनकम का घर है, प्रॉफिट का घर है, तो एकादश स्थान या एलेवेंथ हाउस देखिए और एलेवेंथ का लॉर्ड देखिए एकादशेश, राइट। इसके अलावा गुरु को देखना ज़रूरी है कि गुरु जो धन के कारक हैं, ये धन के कारक माने जाते हैं गुरु बृहस्पति, तो इनको भी देखना ज़रूरी है। तो आपने क्या देखा कुंडली में? जन्म लग्न जन्म लग्नेश, चंद्र लग्न चंद्र लग्नेश, सूर्य लग्न सूर्य लग्नेश, सेकंड हाउस सेकंड का लॉर्ड, एलेवेंथ हाउस एलेवेंथ का लॉर्ड और गुरु, इनको इनकी स्टडी करिए, इनका स्टेटस क्या है, कैसे हैं। तो अगर ये कुंडली में वीक हैं, निर्बल हैं और पाप ग्रहों से युत हैं, दृष्ट हैं, और इनका अगर कहीं रिलेशन छः आठ बारह हाउसेस से है या छः आठ बारह के लॉर्ड्स के साथ में इनका रिलेशन है, या अपनी नीच राशि में बैठे हैं, डिबिलिटेटेड राशि में, या शत्रु की राशि में है, या सूर्य से अस्त हो गए कंबस्ट, और इसके अलावा अगर उनकी डिग्री ख़राब है, तो फिर ऐसे केस में वो निर्धन योग या दरिद्र योग बनेगा। कुंडली में जे वर या कन्या जिसकी कुंडली में इस तरह का ग्रहों का प्लेसमेंट अरेंजमेंट मिल रहा है आपको, तो उससे फिर उसको दरिद्री योग होगा और वो व्यक्ति दरिद्र होगा, यानी उसके हमेशा धन की कमी रहेगी और मैरिड लाइफ ख़राब हो जाएगी। अब इसी से रिलेटेड बहुत सारे योग बताए हैं ऋषियों ने, तो कुछ योग आपको बताते हैं कि अगर सपोज लग्न जो है वर या कन्या की कुंडली आप देख रहे हैं, तो लग्न जो है वो चर राशि का हो। चर राशि मतलब एक चार सात दस, एक नंबर, चार नंबर, सात नंबर या दस नंबर की राशि अगर लग्न में है, इसके मतलब कि चर राशि हो गई। तो लग्न अगर चर राशि का हो और गुरु छः या बारह हाउस में हो, गुरु जो है सिक्स्थ हाउस में, रोग के स्थान में या ट्वेल्थ के स्थान में, हानि या व्यय के स्थान में हो, तो ऐसा व्यक्ति फिर दरिद्र होगा, राइट। एक ये इंपॉर्टेंट योग है। इसी तरह से मान लीजिए कि लग्न जो है स्थिर राशि में हो, स्थिर राशि होती है दो पाँच आठ ग्यारह, दो नंबर, पाँच नंबर, आठ नंबर और ग्यारह नंबर की राशि अगर लग्न में है तो उसको कहेंगे कि स्थिर लग्न की राशि है। तो स्थिर लग्न दो पाँच आठ ग्यारह हो और शुभ ग्रह कोई भी शुभ ग्रह केंद्र या त्रिकोण में न हो, तो ऐसे केस में वो व्यक्ति दरिद्र होगा, राइट। लग्नेश देख लीजिए, लग्न का लॉर्ड, लग्नेश षष्ठेश में राशि परिवर्तन हो जाए, लग्न के लॉर्ड में और सिक्स्थ हाउस जो रोग का स्थान है, तो इन लग्नेश और षष्ठेश में राशि परिवर्तन हो जाए, यानी लग्नेश सिक्स्थ के लॉर्ड की राशि में बैठे और सिक्स्थ का लॉर्ड षष्ठेश जो है वो लग्नेश की राशि में बैठ जाए और किसी एक पर सप्तमेश की दृष्टि हो जाए, सेवेंथ के लॉर्ड की दृष्टि हो जाए, तो ऐसे केस में वो जो व्यक्ति है, पुरुष है, वो अपनी पत्नी के कारण शादी के बाद अपनी पत्नी की वजह से दरिद्र होगा। ये एक पत्नी ने उसको दरिद्र नहीं किया, एक इंडिकेशन है, ग्रहों का प्लेसमेंट ऐसा है जो इंडिकेट कर रहे हैं कि ऐसा होगा कि अपनी पत्नी की वजह से वो व्यक्ति दरिद्र होगा। इसको फिर से बताते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट योग है कि लग्नेश और षष्ठेश में राशि परिवर्तन हो गया, लग्नेश षष्ठेश की राशि में, षष्ठेश लग्नेश की राशि में बैठ गए, राइट। और किसी एक के ऊपर लग्नेश या षष्ठेश पर सप्तमेश की सेवेंथ के लॉर्ड की दृष्टि पड़ गई, तो ऐसे केस में वो व्यक्ति जो है पुरुष अपनी शादी के बाद अपनी पत्नी की वजह से वो दरिद्र दरिद्र हो जाएगा, यानी उसको दरिद्र योग में होगा फिर, राइट। लग्नेश की युति, लग्नेश का कंजंक्शन या लग्नेश की युति जो है छः आठ बारह के लॉर्ड के साथ में हो जाए, यानी लग्नेश के साथ सिक्स का लॉर्ड बैठ जाए, लग्नेश के साथ एट्थ का लॉर्ड हो, लग्नेश के साथ ट्वेल्थ का लॉर्ड हो, उनके ऊपर पाप ग्रहों की युति या दृष्टि हो जाए तो व्यक्ति दरिद्र होगा, राइट। लग्नेश एर्थ में बैठ जाए, अष्टम में, लग्नेश जो है कुंडली के अष्टम स्थान में बैठ जाए, जो विघ्न बाधाओं का घर है, मारक स्थान है, और एर्थ स्थान जो है वो भयंकर रोग या क्रॉनिक डिसीज़ का है, लॉन्ग स्टैंडिंग डिसीज़ का घर है। तो लग्न जो है, लग्नेश वो एर्थ में बैठा और उसके ऊपर वो मार्केश यानी सेकंड और सेवेंथ दो मार, मारक हाउस होते हैं, इनका लॉर्ड जो होगा मार्केश होगा, यानी द्वितीयेश और सप्तमेश। तो सेकंड लॉर्ड और या सप्तमेश की दृष्टि से दृष्टि हो जाए या युत हो जाए साथ में। इसको फिर से बताते हैं कि लग्नेश जो है अष्टम में बैठा, राइट, लग्नेश अष्टम में बैठा जो खराब स्थान में बैठ गया, ऑब्स्टेकल्स के घर में बैठ गया, और उसके ऊपर मार्केश यानी सेकंड के लॉर्ड या सेवेंथ के लॉर्ड की दृष्टि हो जाए या सेकंड का लॉर्ड सेवेंथ स्थान लॉर्ड साथ में बैठ जाए, युत हो जाए या दृष्ट हो जाए, राइट। लग्नेश मान लीजिए कुंडली में निर्बल है, वीक हो गया, लग्नेश बहुत निर्बल है, और इसके अलावा जो सेकंड का लॉर्ड और ट्वेल्थ के लॉर्ड में राशि परिवर्तन हो जाए, लग्नेश निर्बल हो गया, राइट, वीक है, और इसके मतलब कुंडली ही वीक हो गई, और इसके इसके लग्नेश निर्बल हो और सेकंड के लॉर्ड और ट्वेल्थ के लॉर्ड में राशि परिवर्तन हो गया, यानी सेकंड का जो जो लॉर्ड है, धन का स्थान है, धन का लॉर्ड, वो राशि ट्वेल्थ के लॉर्ड हानि के घर के लॉर्ड के में बैठा, और ट्वेल्थ का लॉर्ड जो है वो सेकंड के लॉर्ड की राशि में बैठ गया, सेकंड लॉर्ड और ट्वेल्थ के लॉर्ड में राशि परिवर्तन हो गया और लग्नेश वीक है, तो ऐसे व्यक्ति, ऐसे केस में व्यक्ति जो है दरिद्र होगा, राइट। लग्नेश, लग्नेश जो है मान लीजिए कि ट्वेल्थ हाउस में यानी हानि के घर में किसी मारक ग्रह से युत या दृष्ट हो, कोई मारक ग्रह है उसे ये एक तो लग्नेश ट्वेल्थ हाउस में बैठ के वैसे ही कमज़ोर हो गया, वो हानि के घर में बैठ गया, और उसके ऊपर जो है वो किसी मारक ग्रह की दृष्टि हो जाए तो ऐसे केस में व्यक्ति दरिद्र होगा। लग्नेश प्लस चतुर्थेश प्लस नवमेश, लग्न का लॉर्ड प्लस फोर्थ का लॉर्ड प्लस नाइन्थ का लॉर्ड, लग्नेश प्लस चतुर्थेश प्लस नवमेश, ये अगर अष्टम में बैठ जाएं तो व्यक्ति जन्म से ही दरिद्र होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट योग है। लग्नेश प्लस चतुर्थेश प्लस नवमेश तीनों मिलके अष्टम में बैठ गए तो व्यक्ति जन्म से ही दरिद्र होगा, राइट। सेकंड हाउस देखिए, सेकंड हाउस क्या है? धन का स्थान, जो संचित धन का यानी बैंक बैलेंस का घर है, जहां आपने धन इकट्ठा किया है। तो सेकंड हाउस में पापी ग्रह हो, पापी ग्रह बैठे हैं, पापी ग्रह मतलब शनि है, राहु है, केतु, इस तरह के घर बैठ जाएं, ग्रह बैठ जाएं, और लग्नेश प्लस टेंथ या एलेवेंथ का लॉर्ड ट्वेल्थ में हो, लग्नेश के साथ में दशमेश या एकादशेश जो है ये हानि के स्थान में ट्वेल्थ में बैठ जाएं तो व्यक्ति उधार से ही परेशान रहेगा, आए दिन उधार उसको लेना पड़ेगा और वो उसके पास पैसा ही नहीं रहेगा, उधार लेगा, उससे परेशान रहेगा, तो वो एक बिल्कुल दरिद्र बन के रह जाएगा। सेकेंड हाउस में पापी ग्रह और लग्नेश प्लस दशमेश या एकादशेश ये हानि के स्थान में ट्वेल्थ स्थान में बैठ जाएं तो व्यक्ति जो है उधार से परेशान रहेगा, आए दिन ऋण लेता रहेगा, उधार लेता रहेगा, राइट। सेकंड का लॉर्ड देखिए, द्वितीयेश, सेकंड का लॉर्ड जो है धनेश, ये त्रिक भाव में हो जाए, ये त्रिक भाव कहते हैं छः आठ बारह में, ये दो ही स्थान। तो जो सेकंड का लॉर्ड है वो कहाँ बैठा, छः आठ बारह में बैठा, और सेकंड हाउस में कोई पाप ग्रह बैठ जाए, शनि राहु केतु इस तरह के ग्रह ग्रह बैठ जाए तो व्यक्ति जो है दरिद्र होगा।
सेकंड का लॉर्ड और एलेवेंथ का लॉर्ड निर्बल हो। अब देखिए सेकंड का लॉर्ड जो है क्या है, ये धन का स्थान, बैंक बैलेंस का स्थान है। एलेवेंथ स्थान वो इनकम है, जहां आपने इनकम किया, आपके आपको प्रॉफिट हुआ। तो सेकंड का लॉर्ड एंड एलेवेंथ का लॉर्ड निर्बल हो, कमज़ोर हो और एलेवेंथ के लॉर्ड के ऊपर पाप ग्रह की युति या दृष्टि हो जाए तो व्यक्ति निर्बल होगा, व्यक्ति जो है वो निर्धन होगा या दरिद्र होगा। सेकंड का लॉर्ड अष्टम में बैठ जाए, जो अच्छा घर नहीं है, ऑब्स्टेकल्स के से भरा हुआ घर, विघ्न बाधाओं का घर है, तो सेकंड का लॉर्ड जो है एर्थ में बैठा और वो अशुभ ग्रह या नीच ग्रह के साथ में बैठे। सेकंड का लॉर्ड जो है वो, सेकंड का लॉर्ड बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, धनेश आके बैठ गया यहाँ, यहाँ अष्टम में, जो ऑब्स्टेकल्स का घर है, तो सेकंड का लॉर्ड बैठा अष्टम में और इसके अलावा वो साथ में उसके अशुभ, कोई अशुभ ग्रह है या नीच का, नीच राशि का ग्रह है वो साथ में बैठ जाए, उसके ऊपर सूर्य की दृष्टि हो जाए, तो ऐसे केस में एक व्यक्ति गवर्नमेंट से कोई लॉस होगा, यानी गवर्नमेंट से उसको कोई पनिशमेंट मिलेगा, हैवी पनिशमेंट, और फिर वो व्यक्ति उसका काफ़ी धन जो है लॉस हो जाएगा, व्यक्ति दरिद्र हो जाएगा। सेकंड का लॉर्ड एर्थ में बैठा, जो अशुभ ग्रह या नीच ग्रह के साथ में बैठा और उसके ऊपर सूर्य की दृष्टि हो गई, सूर्य जो है ये गवर्नमेंट के कारक हैं, तो सूर्य की दृष्टि हो गई तो व्यक्ति गवर्नमेंट पनिशमेंट से परेशान रहेगा और उसको काफ़ी हैवी लॉस होगा, राइट। सेकंड का लॉर्ड ये सेकंड हाउस में ही बैठ जाए, सेकंड का लॉर्ड सेकंड हाउस में बैठा, साथ में लेकिन पापी ग्रह साथ में बैठ जाए। पापी ग्रह मतलब पापी क्रूर ग्रह, मंगल है, शनि है, राहु एंड केतु, ये सब बैठ जाए साथ में। तो सेकंड का लॉर्ड सेकंड में बैठा लेकिन पापी ग्रहों के साथ में बैठ गया, मंगल शनि राहु केतु के साथ में, तो व्यक्ति जो है वो दरिद्र होगा, राइट। सेकंड का लॉर्ड और ट्वेल्थ के लॉर्ड में राशि परिवर्तन हो जाए, जो धनेश है उसका राशि परिवर्तन कैसे हुआ, जो हानि का स्थान है उसके लॉर्ड के साथ में, तो सेकंड का लॉर्ड बैठा ट्वेल्थ लॉर्ड के राशि में एंड ट्वेल्थ का लॉर्ड बैठा सेकंड हाउस की राशि में, दोनों में राशि परिवर्तन हो गया, वो बैंक बैलेंस रहने ही नहीं देगा, वो हमेशा लॉस होता चला, चला जाएगा, वो सारा पैसा उसका निकल जाएगा, ऐसा ही वो बिल्कुल दरिद्र हो जाएगा, राइट। सेकंड का लॉर्ड ट्वेल्थ हाउस में हो, सेकंड का लॉर्ड धनेश ये हानि के स्थान में ट्वेल्थ में हो गया और ट्वेल्थ का लॉर्ड लग्न में हो। देखिए अब सेकंड का लॉर्ड बैठा ट्वेल्थ हाउस में, ट्वेल्थ का लॉर्ड कहाँ बैठा, लग्न में बैठा, और उसके ऊपर मारक ग्रह की युति या दृष्टि हो जाए तो व्यक्ति दरिद्र होगा, राइट। अगर कुंडली में सूर्य जो है वो तुला राशि में हो, तुला राशि में नीच का होता है, लेकिन तुला राशि में भी सूर्य जो अपनी टेंथ डिग्री का हो, यानी दस डिग्री का, दस डिग्री पे मैक्सिमम उसका इफेक्ट होता है, तो तुला जो सूर्य जो है वो तुला राशि में, लिब्रा राशि में दस डिग्री का अगर हो जाए तो अगर कोई राजयोग भी है कुंडली में तो सब वो नष्ट हो जाता है और व्यक्ति दरिद्र हो जाएगा, राइट। ये बहुत इंपॉर्टेंट योग है, लेकिन रेयरली ऐसा मिलता है कि सूर्य बिल्कुल एग्जैक्ट टेन डिग्री का हो तुला राशि में तो कोई राजयोग है तब भी वो भी खत्म हो जाएगा और व्यक्ति दरिद्र हो जाएगा।
राइट। चंद्रमा से चंद्रमा से सेकंड एंड ट्वेल्थ में कोई ग्रह न हो, जहाँ चंद्रमा कुंडली में बैठे हैं वहाँ से उनके जस्ट आगे जस्ट पीछे कोई ग्रह न हो, इसको केमद्रुम योग कहते हैं, केमद्रुम। तो केमद्रुम योग जो है उसके भंग होने के भी बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं, लेकिन ये केमद्रुम योग तो है कुंडली में, यानी चंद्रमा से जस्ट आगे जस्ट पीछे सेकंड और ट्वेल्थ हाउस में कोई ग्रह नहीं है, वैकेंट है हाउस वो, लेकिन केमद्रुम योग जो बना ये भंग नहीं हो पा रहा है किसी वजह से, तो व्यक्ति दरिद्र हो जाएगा, राइट। चंद्रमा अशुभ ग्रह के बीच में आ जाए, चंद्रमा जहाँ बैठा हो दोनों तरफ उसके अशुभ ग्रह बैठे हों, उसको कहते हैं अशुभ ग्रह मध्यस्थ हो गया, दो अशुभ ग्रहों के बीच में फंस गया वो, और उसके ऊपर पाप ग्रह की दृष्टि हो जाए तो व्यक्ति दरिद्र हो जाएगा। चंद्रमा एंड शनि, चंद्रमा एंड शनि मिलके विष योग बना, चंद्रमा एंड शनि साथ में कुंडली में कहीं बैठे हों, उसके ऊपर मंगल की दृष्टि हो जाए तो व्यक्ति दरिद्र होगा। ऐसे बहुत सारे योग हैं ऋषियों ने बताए हैं। कुछ और योग बताते हैं आपको कि मंगल प्लस शनि, मंगल के साथ शनि, ये कॉम्बिनेशन अच्छा नहीं माना जाता। मंगल प्लस शनि टेंथ हाउस में हो और चंद्रमा के ऊपर अशुभ ग्रह की दृष्टि हो जाए तो व्यक्ति दरिद्र होगा, राइट। मंगल ट्वेल्थ हाउस में हो, बारहवें स्थान में हो, हानि के स्थान में, मंगल ट्वेल्थ हाउस में बैठा, उस पर अशुभ ग्रह की युति या दृष्टि हो जाए तो व्यक्ति दरिद्र हो जाएगा, राइट। कुंडली में सूर्य और बृहस्पति नीच राशि में हो, सूर्य की नीच राशि क्या है? तुला राशि, अभी आपको बताया, सूर्य तुला तुला राशि में लिब्रा में नीच का होता है, बृहस्पति होता है मकर राशि में नीच का हो जाता है। तो कुंडली में बृहस्पति और सूर्य ऐसे बैठे हैं कि जो अपनी नीच राशि में बैठे हैं, यानी बृहस्पति बैठा मकर राशि में, सूर्य बैठा तुला राशि में, और लग्नेश के ऊपर अष्टमेश का प्रभाव हो, लग्नेश जहाँ भी बैठे हैं उसके ऊपर अष्टमेश की युति हो जाए, दृष्टि हो जाए, किसी तरह से प्रभाव हो, तो व्यक्ति जो है वो दरिद्र होगा। शनि लग्न में हो, राइट, शनि जो है वो लग्न में हो और पाप कर्तरी में हो, शनि लग्न में बैठे हुए हैं और अगल बगल जो है पाप ग्रह हो, पाप कर्तरी में हो, तो व्यक्ति दरिद्र होगा। केंद्र में अशुभ ग्रह हो, कोई शुभ ग्रह ना हो, ना शुभ ग्रह की दृष्टि हो, केंद्र में अशुभ ग्रह हो या केंद्र में कोई ग्रह ही ना हो, पूरा केंद्र एक चार सात दस पूरा वैकेंट पड़ा हुआ है, उसमें कोई ग्रह ही नहीं है, तो व्यक्ति जो है वो दरिद्र होगा। बारहवें स्थान में, हानि के स्थान में, द्वादश स्थान में अशुभ ग्रह बैठे हों, कई अशुभ ग्रह बैठे हों, तो ऐसे व्यक्ति को शेयर में बहुत ज़्यादा लॉस होगा और वो दरिद्र हो जाएगा, राइट। उसको शौक तो होगा शेयर का, लेकिन वो शेयर में लॉस होता चला जाएगा, दरिद्र हो जाएगा। बारहवें स्थान में, कुंडली के बारहवें स्थान में, द्वादश स्थान में कई अशुभ ग्रह बैठ जाएं एक साथ में, तो उसको शेयर में लॉस होगा। फिफ्थ का लॉर्ड जो पंचमेश है, पंचम का लॉर्ड, ये छठे स्थान में बैठ जाए और नाइन्थ का लॉर्ड अष्टम में बैठ जाए और मारक से दृष्ट हो जाए, किसी मारक ग्रह से दृष्ट हो जाए, तो व्यक्ति दरिद्र होगा।
सेकंड का लॉर्ड और ट्वेल्थ लॉर्ड में राशि परिवर्तन हो जाए। सेकंड का लॉर्ड यानी धन का जो ये धन संचय का है लॉर्ड, तो वो सेकंड का लॉर्ड बैठा ट्वेल्थ लॉर्ड की राशि में, ट्वेल्थ लॉर्ड बैठा सेकंड की राशि में, सेकंड लॉर्ड की राशि में, और लग्नेश जो है पाप ग्रह के साथ में सिक्स्थ हाउस में बैठ जाए, छठे स्थान में बैठ जाए, तो व्यक्ति दरिद्र होगा। ऐसे बहुत सारे योग हैं, कितने सारे हमने आपको योग बताए। तो ये दरिद्री योग आपको देखना है वर और कन्या दोनों कुंडली में। अगर दोनों की, दोनों में किसी भी एक कुंडली में ये दरिद्री योग आ रहा है तो ऐसे फिर वो मैरिज नहीं होनी चाहिए, और क्योंकि उनकी मैरिड लाइफ अच्छी नहीं रहेगी, वो हमेशा धन के लिए परेशान रहेंगे, रहे उनके पास धन रहेगा ही नहीं, जो धन है वो भी सब लॉस होता चला जाएगा और वो व्यक्ति बिल्कुल दरिद्र हो जाएगा, राइट। तो इस चीज़ को बहुत ध्यान से देखना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट एक दोष है कुंडली का ये दरिद्री योग। तो इसको आप वर कन्या की कुंडली मिलाते समय उनकी शादी के पहले इस चीज़ को ज़रूर देखें और बहुत ध्यान से देखें। दरिद्री योग अगर कोई वर या कन्या की कुंडली में दरिद्री योग है तो फिर वो मैरिज नहीं होनी चाहिए, राइट। इसको आप ध्यान से देखें, स्टडी करिए। Thank you.